दूर किसी जंगल में सारे पक्षी बहुत खुश नज़र आ रहे थे। आज वे बहुत ज़्यादा खुश थे क्योंकि उनके जंगल में गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा था। सारे पक्षी गणतंत्र दिवस की तैयारी करने में जुटे हुए थे।
हमारे जंगल में तो बहुत मज़ा आने वाला है, क्योंकि हम सब मिलकर गणतंत्र दिवस जो मना रहे हैं।
मिट्ठू तोता कहता है,
हाँ, बहुत मज़ा आने वाला है।
और सारे पक्षी इसी तरह से गणतंत्र दिवस मनाने के लिए उसकी ज़ोर शोर से तैयारियाँ शुरू कर देते हैं। टूनी चिड़िया खूब सारा फल इकट्ठा करती है। वो धीरे धीरे अनाज और गंधम के दाने भी इकट्ठा कर लेती है। और कालू कौवा कहता है,
अरे वाह, अब मज़ा आएगा। मैं तो अपने जंगल में झंडा फहराऊँगा। सारे पक्षियों ने तो मुझे ही झंडा फहराने के लिए चुना है।
हाँ हाँ कालू भाई, आप बहुत ज़्यादा पक्षियों में बुद्धिमान हैं, इसलिए हम लोग ने आपको झंडा फहराने के लिए चुना है।
मिठू तोता कहता है, मैं तो ढेर सारा अमरूद इकट्ठा कर लूँगा और उस दिन हम लोग बड़े मज़े से ये सारे अमरूद खाएँगे। इस तरह से टूनी चिड़िया खूब सारा अनाज इकट्ठा कर लेती है और मिट्ठू तोता खूब ढेर सारा अमरूद जाकर पेड़ से आता है। और फिर वो दिन आ जाता है जब सारे पक्षी मिलकर गणतंत्र दिवस मनाने के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। टूनी चिड़िया का बेटा जो जो कहता है, माँ, ये गणतंत्र दिवस क्या होता है और इसे हम लोग क्यों मना रहे हैं?
बेटा, जैसे 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस कहते हैं, आज के दिन सारे इंसान जगह जगह पर झंडा फहराते हैं। इसलिए हम लोग ने भी ये तय किया है कि हम लोग भी अपने जंगल में गणतंत्र दिवस मनाएँगे और हम लोग भी झंडा फहराएँगे।
माँ, तब तो बहुत मज़ा आएगा हम लोग को। फिर सारे पक्षी जंगल में एक जगह इकट्ठा हो जाते हैं। फिर कालू कौवा झंडे को फहराता है और सारे पक्षी उसे देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। फिर सारे पक्षी एक साथ मिलकर खूब अच्छे से तरह तरह के पकवान और व्यंजन खाते हैं और इस तरह से वे खूब खुशियाँ मनाते हैं। सारे पक्षी बहुत खुश हो जाते हैं और जंगल में इस तरह से झंडा फहराकर सारे पक्षी बहुत ही गर्व का अनुभव करते हैं। इस तरह से सारे पक्षी मिलकर खुशी खुशी जंगल में रहते हैं।